नमस्कार दोस्तों स्वागते आपका इंडियन स्टिडी की हिंदी यूटूब चैनल पर चलिए स्टार्ट करते हैं वर्क एंड टाइम पार्ट नम्मर थर्ड पहला कोशन देखते हैं एक इसी काम को 20 दिन में, बी 15 दिन में और सी 12 दिन में कर सकता है ए उसकाम को कितने दिनों में समाप्ट कर सकता है यदि उसे एक दिन भी तथा अगले दिन सी के साथ एक कांतर किरम में कार करना पड़े देखिए इस टार के कोश्चनों को किस तरह से सॉल्ब करते हैं देखते हैं A किसी काम को 20 दिन में B 15 दिन में और C 12 दिन में कर सकता है तो पहले 20 पंदरा और 12 का निकालेंगे लासा जो कि आगे आपका 60 इसका मतलब यह है कि आपके पास कुल काम है 60 अब 60 कामों को A B और C की साहिता से पूरा करवाने है और करवाना कैसे है देखिए A एक दिन B के साथ काम कर रहा और अगले दिन C के साथ एक अंतर किरम में काम कर रहा तो A और B के एक दिन का कार 60 बटे में 20 प्लस में 60 बटे में 15 एक कोस्ट्टू हो जाएगा 3 प्लस में 4 एक कोस्ट्टू 7 यानि कि A और B एक दिन में 7 काम पूरे कर देंगे और अगले दिन A और C काम करेंगे जो कि है आपका 60 बटे में 20 प्लस में 60 बटे में 12 एक कोस्टो 3 प्लस में 5 एक कोस्टो 8 यानि कि A और C एक दिन में 8 काम पूरे कर देंगे अब दो दिन में A ने, B ने और A ने C के साथ कुल कितने काम समाप्ट कर दिए मुएं आपके 15 कुल काम है अपने पास 60 दो दिन में 15 काम समाप्ट हो गए तो एक दिन में 2 बटे 15 और कुल काम है 60 तो 60 कामों को पूरा करने में लगा समय दो बटे में 15 गोड़ों में 60 सॉल्व कर देंगे अंसर आप गया आपका 8 दिन नेक्स कोशन देखते हैं दूसरा कोशन कह रहा है A, B तता C एक काम को करमसा 20, 30 और 60 दिनों में पूरा कर सकते हैं A काम को B तता C के पिरती तीसरे दिन की साहिता से कितने दिनों में काम को पूरा कर सकेगा ये जो लाइन है पिरती तीसरे दिन की साहिता से तो इसका मतलब ये है कि पहले दिन A अकेला काम कर रहा दूसरे दिन B अकेला काम कर रहा और तीसरे दिन A के साथ B भी काम कर रहा और C भी काम कर रहा देखिए आप इस तरीके के सवाल को कैसे सॉल्व करेंगे 20, 30 और 60 का ले लेंगे LCM जो कि आगया आपका 60 इसका मतलब यह है कि आपके पास कुल काम है 60 और वो भी आपको A, B और C की साहिता से 60 कामों को पूरा करने है तो पहले दिन A अकीला काम करेगा तो 60 बटे में 20 उसने 3 काम पूरे कर लिए दूसरे दिन भी A अकीला काम करेगा तो फिर 3 काम पूरे हो गए लेकिन तीसरे दिन A के साथ B भी आ जाएगा और C भी आ जाएगा तो तीसरे दिन का जो काम हो गया आपका 20 बटे, सौरी 60 बटे में 20 प्लस में 60 बटे में 30 प्लस में 60 बटे में 60 तो एक क्वश्ट्टू हो गया 3 प्लस में 2 प्लस में 1 एक क्वश्ट्टू 6 यानि कि तीसरे दिन 6 काम पूरे हो गए अब 3 दिन में आपके कितने काम पूरे हो गए 3 प्लस में 3 प्लस में 6 यानि कि 12 काम 3 दिन में पूरे हो गए तो एक काम पूरा होगा आपका 3 वटे 12 दिन में तो 60 काम है अपने के पास टोटल तो 60 कामों को पूरा करने में लगा समय 3 वटे में 12 गोड़े में 60 सॉल्ब कर देंगे अंसर आगे आपका 15 दिन इस तरीके के सवाल एक्जाम में बहुत पूछे जाते हैं अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो मेरे चैनल इंडियन स्टिडी को सस्क्राइब कीजिए और मेरी वीडियो को सेर कीजिए और लाइक कीजिए नमस्कार दोस्तो जैहिन जैह भारत